IFMS portal पर प्रोफाइल अपडेट करते समय बहुत सारे कर्मचारियों को एक ही समस्या आ रही है और समस्या है कि जब कर्मचारी अपनी प्रोफाइल अपडेट कर रहे थे उस समय सबमिट और सेव के जो ऑप्शन इसमें दिए जाते हैं, इसमें से सेव के ऑप्शन पर कर्मचारियों ने क्लिक कर दिया। अब जैसे ही कर्मचारी ने सेव के ऑप्शन पर क्लिक किया तो इनकी जो डिटेल है वो Save as Draft हो गई, अर्थात इनकी जो जानकारी है वो ड्राफ्ट में सेव हो चुकी है। अब इस कारण से कर्मचारी अपनी डिटेल को सबमिट नहीं कर पा रहे हैं। तो आइए देखते हैं, जैसे हम इसे प्रैक्टिकली देखते हैं कि हमने Profile detail इस पर क्लिक किया और यहाँ से चूंकि हमने पूर्व में सेव पर क्लिक कर चुका है, अब यदि इसे हम सबमिट करते हैं, सबमिट करने के लिए कोई भी एक ऑप्शन हम इसमें और ऐड कर लेते हैं। हमने यहाँ पर अपना ईमेल इसमें ऐड किया है और जो ऐड का ऑप्शन इस पर क्लिक कर देते हैं। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे मेल यहाँ पर आ चुका है। अब जैसे ही हमने ऐड किया तो यहाँ पर सबमिट और सेव सारे ऑप्शन ओपन हो चुके हैं, क्लोज, रिसेट। अब यहाँ पर जो सबमिट का ऑप्शन है, यदि इसे हमें सबमिट करना है तो जैसे ही हम सबमिट पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर एक मैसेज आया हुआ है, another request is already pending for approval, you can not submit more request till it gets approved. अर्थात आपकी एक रिक्वेस्ट जो है पहले से इसमें पेंडिंग है, आप इससे अधिक जो रिक्वेस्ट है वो सबमिट नहीं कर सकते जब तक कि आपकी जो पूर्व की रिक्वेस्ट है वो अप्रूव्ड ना हो जाए। अर्थात ऐसी कंडीशन में आप चूंकि क्या है कि हमने सेव पर क्लिक किया था तो हमारी जो डिटेल है वो Save as Draft है, वो जो डीडीओ है वहां से भी अप्रूव नहीं हो पा रही है क्योंकि डीडीओ के लॉगिन में भी वो डिटेल नहीं दिख रही है। वो डिटेल हमारे ही इनबॉक्स में है, Save as Draft. अब इस समस्या का समाधान हम कैसे करें, क्योंकि हमने देखा चैनल में बहुत सारे कमेंट्स ऐसे आए थे कि बहुत सारे कर्मचारी इस समस्या से जूझ रहे हैं। आइए देखते हैं कि इस समस्या का समाधान हम कैसे करें। अब यहाँ से हमें ओके कर देना है और समस्या के समाधान के लिए हमें H R M I S home वाले ऑप्शन पर क्लिक करके ई एस एस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर हम देखेंगे कि ई प्रोफाइल के अंतर्गत इन ऑप्शनों पर हमें अपनी जो डिटेल्स हैं इन्हें अपडेट करना होता है। अब इनमें से एक ऑप्शन हम ले लेते हैं क्वालिफिकेशन डिटेल। इसमें बता दें कि केवल जो ऊपर की दो डिटेल है इन्हें केवल एक बार आप अपडेट करेंगे और जब तक कि डीडीओ से अप्रूव ना हो जाए दूसरी बार इन डिटेल्स को आप इसमें अपडेट नहीं कर पाएंगे। इसमें खास तौर पर जो पहली डिटेल है, दूसरी डिटेल में एड्रेस से संबंधित जानकारी होती है जिसमें तीन पार्ट होते हैं। तीनों पार्टों में यदि आपने पूर्व में जानकारी अपडेट कर दिया है तब दूसरी बार आप अपडेट नहीं कर पाएंगे जब तक कि डीडीओ से अप्रूव ना हो जाए। बाकी की जो डिटेल्स हैं वो हम एक से अधिक बार इसमें सबमिट कर सकते हैं। अब जैसे हम क्वालिफिकेशन डिटेल्स की बात करें तो इसे हम ओपन करते हैं अपनी समस्या के समाधान के लिए। क्वालिफिकेशन डिटेल पर जैसे ही हमने क्लिक किया तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एजुकेशन लेवल का ऑप्शन दिया गया है। तो यहाँ पर करना क्या है कि कोई ना कोई एक ऑप्शन जरूर छूटा होगा आपका। सपोज प्राइमरी स्कूल का यदि आपने छोड़ा होगा तो आप इसे सेलेक्ट कर लें और यहाँ से जो डिग्री है इसे सेलेक्ट करें। जैसे हम यहाँ से सातवीं पास का जो ऑप्शन है इसे चूज कर लेते हैं। इसके उपरांत यूनिवर्सिटी इंस्टीट्यूट बोर्ड का जो ऑप्शन है इसे सेलेक्ट करते हैं। किस सन में आपने सातवीं पास किया है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर लें। जैसे हम एक सन यहाँ से सेलेक्ट करते हैं और इसके उपरांत इसका परसेंटेज आपको इसमें फिल करना होगा। जैसे हम इसमें परसेंटेज फिल करते हैं और यूनिट किस यूनिट में आप देना चाह रहे हैं तो परसेंटेज और मीडियम, क्या मीडियम था आपका वो सिलेक्ट कर लें। इसके उपरांत स्क्रीन को नीचे स्क्रॉल करके सिंपली ऐड पर क्लिक कर दें। जैसे आप ऐड पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि आपकी जो क्वालिफिकेशन डिटेल है वो सिंगल डिटेल यहाँ पर आ चुकी है, चूँकि हमने एक ही डिटेल इसमें अभी ऐड किया है। इसके पहले की डिटेल भी इसमें पेंडिंग है। अब यहाँ पर हमें सिंपली सबमिट का जो ऑप्शन है इस पर सबमिट करना है। जैसे हम सबमिट करते हैं, अब जैसे हमने सबमिट पर क्लिक किया तो यहाँ पर मैसेज आया है do you want to submit, क्या आप इसे सबमिट करना चाह रहे हैं, तो हम ओके कर देते हैं। अब जैसे ही हमने ओके किया तो आप देख सकते हैं यहाँ पर request number, request type, submitted to और स्टेटस, एक मैसेज आ गया है, पॉपअप मैसेज, तो इसे आपको ओके कर देना है। अब जैसे ही हम ओके करेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पर एक मैसेज आया हुआ है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो ड्राफ्ट के मैसेज हैं वो सारे मैसेज दिए गए हैं जो हमने Save as Draft किया था। जैसे हम बात करें अपनी Profile detail की तो इसे हम थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करते हैं और आप देखेंगे यहाँ पर एम्प्लॉय चेंज प्रोफाइल एक यहाँ पर पेंडिंग है, employee change address, address detail यहाँ पर पेंडिंग है, family detail, qualification detail, employee miscellaneous detail और फैमिली डिटेल, ये सारी डिटेल जो है वो पेंडिंग है। अब जैसे हमें अपनी Profile detail इसमें अपडेट करना है तो इसके लिए सिंपली हमें यहाँ पर क्लिक करना होगा रेफरेंस नंबर पर। जैसे हम रेफरेंस नंबर पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको आपकी जो डिटेल है वो ओपन हो चुकी है और यहाँ जो भी कमी होगी वो आप देख सकते हैं। अब इसके लिए करना क्या है, यहाँ बहुत ध्यान से आपको देखना है। इसके लिए सिंपली जो साइड में बॉक्स दिया गया है इस बॉक्स में आपको चूज फाइल, यहाँ पर जो भी डॉक्यूमेंट्स आपने अपलोड नहीं किए हैं वो डॉक्यूमेंट्स आप यहाँ से अपलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे कि जो साइड में ऑप्शन दिए गए हैं वो पूर्व में जो आपने डिटेल फिल किया है वो सारी डिटेल यहाँ पर आई हुई है जिसे आपने सेव किया था। अब इसमें आप देख लें कि आपने जो दस्तावेज अपलोड किया है वो सभी सही हैं और अपलोड हुए हैं या नहीं। जैसे फोटोग्राफ्स की हम बात करें तो इस व्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आप अपना फोटोग्राफ्स देख सकते हैं कि आपने कौन सा फोटोग्राफ्स अपलोड किया है या नहीं किया है। इसी प्रकार सिग्नेचर का भी इसमें जो डॉक्यूमेंट्स है वो दिया गया है, व्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। यदि आपने अपलोड नहीं किया है तब यहाँ पर ऑप्शन नहीं आएंगे। इसी प्रकार इसमें नीचे देखेंगे कि जो तीन डॉक्यूमेंट्स होते हैं इनमें से कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपने अपलोड किए हैं उस पर टिक रहेगा और व्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आप इसे चेक कर सकते हैं। अब इनमें से यदि कोई डॉक्यूमेंट्स आपने अपलोड नहीं किया है जिसे आपको अपलोड करना है या कहीं कोई कमी हो तो आप इसे सुधार सकते हैं। जैसे नाम की बात करें तो हम नाम में इसमें करेक्शन कर सकते हैं। इसी प्रकार इसमें जो कैटेगरी है वो सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त इसमें अन्य जो ऑप्शन है वो हम इसमें सेलेक्ट कर पाएंगे। अब इसमें बात करते हैं कि यदि कोई डॉक्यूमेंट्स हमने अपलोड नहीं किया, सपोज फोटोग्राफ्स इसमें अपलोड नहीं किया है, तब हमें इस चूज फाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और हमें अपना जो फोटोग्राफ्स, जो भी फोटोग्राफ्स हमें अपलोड करना हो अपना, वो फोटोग्राफ्स आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं जहाँ भी आपने सेव करके रखा हुआ है। इसके उपरांत इसमें ऐड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दें तो नीचे जो फोटोग्राफ्स की फाइल है वो आ जाएगी। इसी प्रकार यदि सिग्नेचर की फाइल आपने अपलोड नहीं किया है तो चूज फाइल पर क्लिक करके आप अपलोड कर सकते हैं। और जो अन्य दस्तावेज यहाँ पर हैं जैसे वैलिड डॉक्यूमेंट्स, इन्हें आपको अपलोड करना रहता है और अपलोड नहीं हुए हैं तो इन दस्तावेजों को आप इसमें अपलोड नहीं कर पाएंगे। इसे अपलोड करने के लिए आप साइड में जो चूज फाइल का ऑप्शन दिया गया है इस पर क्लिक करके आप जो संबंधित नीचे के तीन दस्तावेज हैं इन्हें अपलोड कर सकते हैं। इसके लिए आप चूज फाइल पर क्लिक करें और इसके उपरांत ऐड पर क्लिक कर दें तो दस्तावेज इसमें अपलोड हो जाएंगे और आप ऊपर लिख भी सकते हैं कि आपने कौन सा दस्तावेज इसमें अपलोड किया है। इतना कार्य कर लेने के उपरांत अब सिंपली आपको फॉरवर्ड का ऑप्शन दिखाई देगा। जैसे स्क्रीन को हम ऊपर करते हैं और यहाँ पर आप देखेंगे कि फॉरवर्ड का ऑप्शन दिया गया है। चूंकि डिटेल यहाँ पर सभी सही है, किसी प्रकार का इसमें संशोधन नहीं करना है, तो आप ऐसा कर सकते हैं। यदि फाइल अपलोड करना है तो यहाँ चूज फाइल से आप क्लिक करके फाइल को ऐड कर सकते हैं और यदि यहाँ पर फोटोग्राफ्स और सिग्नेचर अपलोड करना है तो यहाँ पर भी क्लिक करके आप फोटोग्राफ्स और सिग्नेचर को इसमें ऐड कर सकते हैं। अब यहाँ सिंपली चूंकि हमारी फाइल जो थी पूर्व में हमने सेव किया था, save as draft हो चुकी थी। अब हमने कुछ इस प्रकार से इसे एडिट किया और यहाँ से जो फॉरवर्ड का ऑप्शन है सारी डिटेल अपडेट कर देने के उपरांत फॉरवर्ड इस ऑप्शन पर क्लिक कर दें। जैसे आप फॉरवर्ड पर क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट लेवल के लिए अर्थात डीडीओ के लिए हमारी रिक्वेस्ट सेंड हो जाएगी। जैसे हम फॉरवर्ड पर क्लिक करते हैं, जैसे ही हमने फॉरवर्ड पर क्लिक किया तो यहाँ पर एक पॉपअप मैसेज आया है, please provide remark in notice area, अर्थात यहाँ पर हमें कुछ रिमार्क में लिखना होगा। तो हम रिमार्क में लिख देते हैं कि प्लीज़ वेरीफाई Profile detail.
और इसे हम फॉरवर्ड कर देते हैं। आप चाहें तो, चूंकि आपने फोटोग्राफ्स वगैरह इसमें अपलोड कर दिया है, आप चाहें तो यहाँ पर भी अपलोड कर सकते हैं चूज फाइल पर क्लिक करके। जैसे इसमें सर्विस बुक का जो पहला पेज है इसे अपलोड कर सकते हैं, कास्ट सर्टिफिकेट है, मैरिज सर्टिफिकेट है, इसे अपलोड कर सकते हैं। तो हमने कास्ट सर्टिफिकेट भी इसमें अपलोड कर दिया और रिमार्क में यहाँ पर लिख दिया प्लीज़ वेरीफाई Profile detail. इतनी डिटेल कर देने के उपरांत फॉरवर्ड इस ऑप्शन पर क्लिक कर दें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं do you want to forward correspondent to Jamanlal, जो भी जहाँ पर भी जा रही है उनका नाम आएगा और उनका जो डेजिग्नेशन है वो यहाँ पर दिया रहेगा। तो आपको ओके पर सिंपली क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ से जो रिक्वेस्ट है वो फॉरवर्ड हो चुकी है और कुछ इस प्रकार से मैसेज आएगा, करस्पॉन्डेंस सक्सेसफुली फॉरवर्ड टू, किसे फॉरवर्ड हुई है उनका नाम यहाँ पर दिया रहेगा। तो इस प्रकार से जो डिटेल हमने Save as Draft किया था वो डिटेल को हम सबमिट कर सकते हैं अपने डीडीओ को। अब यहाँ पर ध्यान रखें आप कि इसके पश्चात जो दूसरी डिटेल है इन्हें भी आप कर सकते हैं। जैसे जो पुराना पेज है वहाँ पर जो दूसरी डिटेल है वो दी गई है। यहाँ पर टाइम आउट हो रहा है तो हम इसे ओके करते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर पांच डिटेल बची हुई है। एक जो Profile detail थी वो अभी हमने फॉरवर्ड कर दिया तो वो यहाँ से कम हो गई है। अब यहाँ पर पांच डिटेल बची हुई है तो इन्हें भी बारी बारी से आपको फॉरवर्ड करना होगा। तो अब जैसे हम फैमिली डिटेल या फिर इसमें से क्वालिफिकेशन डिटेल जो है इसे फॉरवर्ड करते हैं, तो इसके लिए इस पर क्लिक करेंगे। जैसे हम क्लिक करेंगे तो फिर से एक मैसेज, एक विंडो ओपन होगी। अब विंडो में आप देखेंगे कि सारी डिटेल आपको देखने के लिए मिल जाएगी। जैसे हम यहाँ स्क्रीन को नीचे स्क्रॉल करते हैं, आप देख सकते हैं हमारी सारी डिटेल जो क्वालिफिकेशन से संबंधित जो हमने ऐड किया था और ऐड करते समय हमने इसे सेव कर दिया था, इसके कारण हमारी डिटेल जो है वो Save as Draft हो गई थी। अब इसे हमें फॉरवर्ड करना है, तो फॉरवर्ड करने के लिए इसमें आप देख लें, यदि कोई संशोधन करना हो तो आप संशोधन कर सकते हैं, कोई डॉक्यूमेंट्स इसमें अपलोड करना हो तो अपलोड कर सकते हैं, या फिर सीधे आप यहाँ पर रिमार्क में लिखें और इसके उपरांत आप इसे फॉरवर्ड कर दें। जैसे हम रिमार्क में लिखते हैं प्लीज़ वेरीफाई क्वालिफिकेशन डिटेल और इसके उपरांत फॉरवर्ड इस ऑप्शन पर क्लिक कर दें। जैसे हम फॉरवर्ड पर क्लिक करेंगे तो फिर से एक पॉपअप मैसेज आ जाएगा, जहां पर मैसेज आएगा कि do you want to forward correspondence to, किन्हें सेंड हो रही है उनका नाम रहेगा, तो आपको सिंपली ओके कर देना है। जैसे ही ओके करेंगे तो यहाँ पर शिक्षक का नाम रहेगा और करस्पॉन्डेंट का नाम रहेगा और इसके उपरांत यहाँ पर ऐसा मैसेज आ जाएगा कि करस्पॉन्डेंस सक्सेसफुली फॉरवर्ड टू, किन्हें फॉरवर्ड हुई है उनका नाम, तो आपको इसे ओके कर देना है। इस प्रकार से दो डिटेल आपकी सेंड हो गई। जितनी भी आपकी पेंडिंग डिटेल रहेगी वो सारी जो आपने Save as Draft किया है वो इस प्रकार से आ जाएगी, तो जिसे बारी बारी से आपको सेंड करना होगा। अब जैसे इसमें से जो डिटेल बची हुई है इन्हें हम फॉरवर्ड कर देंगे। तो यदि इस प्रकार से आपने अपनी डिटेल को सेव कर दिया था और आप इसे सबमिट या फॉरवर्ड नहीं कर पा रहे हैं, तो ऐसे आप इन्हें फॉरवर्ड कर सकते हैं अपने करस्पॉन्डेंस को। ये थी IFMIS portal पर डिटेल सेव कर देने के उपरांत इसे फॉरवर्ड करने की एक महत्वपूर्ण जानकारी। आशा है जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। मिलते हैं कुछ इसी प्रकार की जानकारी के साथ में अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।